Okay, let's start without wasting time. आज हम लोग scalping की nifty Bank Nifty में ऑप्शन बाइंग की एक स्ट्रेटेजी देखेंगे और बाकायदा उसको किस तरीके से लॉजिक के साथ मैंने आपको ट्रेड करके दिखाया, वो सारी चीज़ें भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। सबसे पहले कुछ चीज़ें हम लोग बेसिक चीज़ों को इकट्ठा कर लेते हैं। और बहुत से लोग मेरे से कहते हैं कि सर आप बिगनर्स का कंटेंट नहीं बनाते, मतलब एडवांस लेवल का बताते हो, बिगनर्स को समझ में नहीं आता है। तो मैं कोशिश करूँगा कि बिगनर्स को भी लेके चलूँ, बिगनर्स को भी पूरी तरीके से समझ में आ जाए, ठीक है। <clears throat> सबसे पहले क्या है, ठीक है, अगर मैं बात करता हूँ nifty के अंदर तो इसमें स्टॉप लॉस आपका scalping है ना, तो nifty के ऑप्शन का जो आपका अस्सी नब्बे रुपए के आसपास का ऑप्शन चलता है एट द मनी का, उसका स्टॉप लॉस कितना बैठेगा, दस रुपये का, ठीक है। मैक्सिमम दस का बता रहा हूँ, सात से दस के बीच में होता है, कभी कभार बारह का हो जाता है बस। Bank Nifty में यही ऑप्शन का स्टॉप लॉस बता रहा हूँ मैं, फ्यूचर का नहीं बता रहा हूँ, ठीक है। ये बैठेगा तकरीबन रुपीज़ पच्चीस के आसपास और मैक्सिमम से मैक्सिमम चालीस रुपये के आसपास का। चालीस क्यों लिख देते हैं या पच्चीस क्यों लिखते हैं, दस बारह क्यों लिखते हैं, कभी कभार फ्लो फ्लो में एसएल हो जाता है, लेकिन एसएल होने के चांसेस बहुत रिड्यूस्ड होंगे और बिल्कुल दिन में एक या दो ही ट्रेड मिलेंगे, लेकिन ट्रेड बहुत प्रॉपर मिलेगा, ठीक है। सेकंड चीज हम लोग क्या सीखेंगे, यहाँ पे ये देख रहे हो आप पुट्स ऐड हुई है। ये मैंने कल वाले आपको डेली एनालिसिस के सेशन में बताया था कि ये पुट बाइंग है। आज मार्केट गैप डाउन खुला था, प्रेडिक्टेड था हमारा पहले से ही, क्यों? क्योंकि पुट बाइंग थी। अब ये वाली नहीं, जो पहले आपकी जो कल का वीडियो थोड़ा सा एडिटर क्लिप लगा देगा, तो उस केस में वो आपको दिख रहा होगा कि ये पुट बाइंग थी। तो ये पुट बायर्स होते हैं या सेलर्स होते हैं, क्योंकि हम लोग ऑप्शन चेन को पढ़ते कैसे हैं, अरे यार यहाँ पे तो 56 लैक्स बैठे हुई हैं, 21 लाख ऐड हुई हैं, इसका मतलब क्या है कि पुट राइटर है। ऐसा नहीं होता है, पुट बाइंग होती है जब मार्केट को आपको नीचे खुलना होता है, तो वो आपको बी टी एस टी ट्रेड्स में भी फायदे में मिल जाता है, ठीक है। तो हम लोग ये चीज़ अपने देखेंगे। थर्ड चीज़ हम लोग क्या देखेंगे, थोड़े से कॉन्सेप्ट्स देखेंगे कि कैसे ओपन इंटरेस्ट ऐड होता है, लॉन्ग होते हैं, शॉर्ट होते हैं, बस बेसिक्स बेसिक्स से कौन, कौन उसको देखना है और कुछ नहीं करना है, ठीक है। एंड लास्ट चीज़ क्या है आपकी, फोर्थ चीज़, इसका रिस्क रिवॉर्ड कितना है। सब भूल जाएगा, फाइव एम ए में कुछ नहीं है, सब इससे बेहतर, मतलब फाइव एम ए की एक्यूरेसी अगर दस में से पाँच छः छः आती है ना, इसकी एक्यूरेसी दस में से आठ है, मतलब उससे भी बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो रिस्क रिवॉर्ड हमारा कितना होता है, वन इस टू टू का रखना है मिनिमम, और आपका कितना आएगा वन इस टू फोर तक का भी मिल जाता है। और कभी कभी चांदी हो गई तो आपको फिर ट्रेड वो रिवर्सल हो जाता है। बेसिकली हम लोग कॉन्ट्रा ट्रेड्स को देखेंगे, इसको किस तरीके से आप कॉन्ट्रा ट्रेड्स ले सकते हो, ठीक है। अभी हम लोग चलते हैं सीधा, मैं आपको लाइव ट्रेड दिखाता हूँ, ठीक है। लाइव ट्रेड को देख लेना, उसको समझ में आएगा। दूसरा क्या होगा, थोड़ा सा आप इंट्राडे वाली जो वीडियो है वीकेंड में कभी देख लेना, टाइम मिले तीन चार घंटे की वीडियो है, उसमें ना आप सेकंड पार्ट को जरूर देखना, क्योंकि उसमें आपको बायर सेलर की साइकोलॉजी समझ में आएगी, ठीक है। उससे एक बार साइकोलॉजी समझ में आ गई ना, उसके बाद फिर हम लोग किस तरीके से यहाँ पे ओ आई बेस पे देखेंगे वो समझ में आएंगे।
ओके, तो मैंने ना यहाँ पे सारा सेटअप लगा लिया मॉर्निंग में। करना क्या है, जो जो 18 अक्टूबर को की कॉल जहाँ पे राइटेड है, अब ये सारी रेंज दे रखी है, वो अपने चार्ट पे लगा लेनी है, ठीक है। देखा होगा ना कभी कभी ब्रेकआउट आता है आपका स्पॉट पे, लेकिन आपका एक्चुअल में ब्रेकआउट फेलियर वगैरह हो जाता है ना। तो हमें ऑप्शंस पे भी सपोर्ट रेजिस्टेंस को बनाना है। वो कैसे बनाना है, मैंने ओआई के बेसिस पे करा है। अभी टाइम क्या हो रहा है आपका, आठ बजे तैंतालीस मिनट ना। मैं इसलिए कहना चाह रहा हूँ क्योंकि अभी जब मैं ट्रेड लेके देखूंगा इसके बेसिस पे ही आपको ट्रेड लेके दिखाऊंगा। सबसे पहले मैंने क्या किया है, कॉल पुट राइटिंग है, तो मैंने यहाँ पे अपना चार्ट, ये मेरा हमेशा तीन चार्ट रहते हैं, मैं उम्मीद करता हूँ आपके भी रहते होंगे, ठीक है। मैंने क्या किया, यहाँ पे गया मैं, इसमें सपोर्ट रेजिस्टेंस फाइंड करी, ठीक है। उन्नीस अक्टूबर को क्या सपोर्ट आ रही है, उन्नीस पाँच सौ पैंसठ, उन्नीस हज़ार सात सौ उन्नीस रेजिस्टेंस आ रही है, ठीक है। यानी कि मैं यहाँ पे मार्क कर लूँगा उन्नीस पाँच सौ पैंसठ के आसपास की ये सपोर्ट मेरे पे बैठ रही है, ठीक है, यहाँ के आसपास, ठीक। तो मेरे को अगर शॉर्ट भी करना है तो मैं देखूंगा कि यहाँ पे एक बार को कवर करना है, ठीक है। लॉन्ग करना है तो वो सपोर्ट रेजिस्टेंस कहाँ पे, रेजिस्टेंस कहाँ आ रही है, सात सौ उन्नीस, यानी कि रेजिस्टेंस आपकी सात सौ बीस ही आ गई, ठीक है। इसके नीचे ऑब्वियसली इसके नीचे अपने को सेल करना हुआ है ना। अब क्या करना है, सिंपली आपने देखा मैं यहाँ पे सपोर्ट रेजिस्टेंस मैंने मार्क कर ली। Bank Nifty में forty three five nine four, forty three five nine four, ये मैं Bank Nifty पे आ गया। Bank Nifty पे forty three five nine four, यानी कि फोर्टी थ्री सिक्स हंड्रेड के आसपास मैंने एक सपोर्ट बना ली है, ये रहा, ये इसके आसपास बना ली, ठीक है। इसके नीचे जाएगी तो देखते हैं फिर। अभी फिलहाल के लिए मैं जो आपको मेन चीज़ बताना चाह रहा हूँ वो ऑप्शंस के थ्रू बताना चाह रहा हूँ, जो मैंने आपको यहाँ पे दे रखा है। अब आपकी जो होता क्या है बेसिकली दो ऑप्शंस होते हैं मेरे पास। ये scalping के लिए one of the best tool है। मतलब क्या करोगे आप, आपका पाँच दस पॉइंट का एसएल बैठेगा nifty के अंदर ऑप्शंस के अंदर, और आपका Bank Nifty के अंदर thirty two forty five points का ऑप्शंस के अंदर बैठेगा, ठीक है। सिंपली है, मैंने आपको एक चीज़ बताई, अगर आप ऑप्शन बाय करते हो तो ऑप्शन बायर कब आपका पैसा कमाता है, जहां ऑप्शन सेलर डरता है। इस केस में ऑप्शन सेलर कहाँ डरेगा, मैंने यहाँ पे क्या दिखाया हुआ है कि आपका जो एक ह्यूज ओआई Bank Nifty में ऐड हुआ है कहाँ पे, three two sixty seven three forty four. Imagine करो आप पुट शॉर्ट करके गए हो, ठीक है, आप पुट शॉर्ट करके गए हो इस ऑप्शन की फोर्टी फोर थाउजेंड की, ठीक है। तो फोर्टी फोर थाउजेंड आपका इस जैसे ही लेवल क्रॉस करना शुरू करेगा थ्री फोर्टी फोर का, ठीक है, थ्री फोर्टी फोर, तो आपको क्या होगा, पुट राइटर्स जल्दी से इसको कवर करने आएंगे, तो एक ट्रेड आपको scalping का मिल जाएगा, एक तरीका ट्रेड का। दूसरा तरीका ट्रेड का क्या होता है, जो सेफ ट्रेडर्स होते हैं, ये तो एग्रेसिव वाला हो गया, ठीक है, एकदम से आपको क्विकली ट्रेड किया। सेफ तरीका क्या होता है कि मैंने ये शॉर्ट करी हुई देखी हुई कि इंडेक्स आपका फोर्टी फोर थाउजेंड की कॉल जो है वो फोर फिफ्टी एट पे शॉर्ट की हुई है, तो मैं अगर फोर फिफ्टी, फोर फिफ्टी एट पे कोई नेगेटिव एक्शन, यानी फोर्टी फोर थाउजेंड की कौन सी है यहाँ पे, इस जगह पे मैं कोई नेगेटिव एक्शन देखूंगा ऑप्शन में, तो मैं क्या करूंगा, कॉल शॉर्ट करनी, that means मुझे पुट बाय करनी है। ऑप्शन सेलर्स कहाँ बैठे हैं, इस एरिया में ऑप्शन सेलर्स बैठे हैं। ये हमने कहाँ से पता चला है, ऑप्शंस के डेटास के थ्रू, जो मैं आपको ऑप्शन चेन में डेली बेसिस पे पढ़ाता हूँ, वही चीज़ है, ठीक है।
तो ये आपका ऑप्शंस का ये बन गया, यहाँ पे आपके सेलर्स बैठे हैं, ठीक है। ओआई के बेसिस पे निकाला, ऑब्वियस सी बात है जहाँ पे आपका ओआई बैठा है। तो अगर ये मान लो किसी कारणवश यहाँ आती है, याद रखना यहाँ पे ये ट्रेड लेने का तरीका क्या होता है कि यहाँ पे आने पे कोई नेगेटिव कैंडल दिख जाए, दो मिनट का चार्ट लगाया है क्योंकि मुझे स्कैल्प करना है, तो 450 58 के आसपास कोई मेरे को नेगेटिव कैंडल दिख जाए, जैसे ही उसका लो टूटेगा मैं उसको शॉर्ट कर दूंगा। लेट से मुझे शॉर्ट करने को मिली 430 के आसपास की, ठीक है, 430 के आसपास तो मेरे को एसएल कितना बैठेगा, 458 नहीं थोड़ा सा ऊपर, मतलब 465 के आसपास का एसएल बैठा दूंगा। अब करूंगा क्या मैं इसमें, इसमें कॉल शॉर्ट कर सकता हूँ या मैं पुट बाय कर सकता हूँ उस पर्टिकुलर केस में, और मेरा टारगेट कितना होगा वन इस टू टू, कहाँ तक का थ्री। ये कभी कभी चांदी ट्रेड हो जाता है और बहुत प्यारा चलता है, लेकिन आपको अगर मान लो ये चलेगा भी ना तो पहले आपको प्रॉफिट देगा, प्रॉफिट देने के बाद फिर आपको कॉस्ट टू कॉस्ट पे आएगा, मतलब पहले प्रॉफिट में आओगे उसके बाद कॉस्ट टू कॉस्ट या एसएल पे आओगे, ठीक है। तो यानी कि अगर मान लो थ्री नाइन्टी का मेरा इवेंचुअल टारगेट है और ये फोर हंड्रेड से लौट गया तो फोर हंड्रेड से पहले अभी कॉस्ट पे ही आएगा, करेक्ट। तो ये चीज़ अपने को देखनी है। दूसरा तरीका ट्रेड करने का क्या होता है, सेल ऑन राइज करना है, तो कहाँ पे सेल करना है, इस पर्टिकुलर पॉइंट पे। अब हो सकता है इस पर्टिकुलर पॉइंट पे आके bank Nifty forty four thousand one hundred हो जाए, स्पॉट में तो फोर्टी फोर थाउजेंड फिफ्टी का एसएल है, बराबर है, लेकिन आपको देखना है कि ऑप्शंस कहाँ पे रिटर्न है और लोगों को स्पॉट में दिखेगा कहाँ पे कि वहाँ पे लॉस लग रहा है, कहाँ पे फोर्टी फोर थाउजेंड फिफ्टी के ऊपर लोग बाय करना चालू कर देंगे और वहीं से मार्केट एकदम से घूम जाएगा नीचे की तरफ। तो ये चीज़ अपने को यहाँ पे अपना फायदा देती है, ठीक है। फोर्टी फोर थाउजेंड की पी देख लिए, अभी अपना कितना टाइम हो गया, आठ बज के सैंतालीस मिनट, ठीक है। अब मैं जो रुकूंगा, अब आपको सवा नौ बजे ट्रेड पे आके दिखाऊंगा कि ट्रेड मैंने कैसे कैसे लिया और क्या क्या लिया है, ठीक है। सवा नौ पे ही हम लोग हाथ के सामने ट्रेड मार लेंगे, ठीक। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। अभी टाइम कितना हो रहा है आपका, नौ बज के दस मिनट, ठीक है। पाँच, पाँच सात मिनट मार्केट ओपन होने में है। और अगर मैं बात करता हूँ फिन nifty का, हमारा और लगा लेते हैं। फिन nifty का वन सिक्सटी वन है नाइनटीन सेवन हंड्रेड पे, नाइनटीन सेवन हंड्रेड की पी पे एक सौ सोलह अट्ठारह रुपये ब्रेकआउट है, यानी उन्नीस आठ सौ की, उन्नीस सात सौ की, उन्नीस सात सौ की पी, उन्नीस सात सौ की, उन्नीस सात सौ, उन्नीस सात सौ, ठीक है। ये आ गया नाइन्टी फाइव पे चल रही है। कैसे ब्रेकआउट है, सिंपली सारे पुट राइटर्स इसके ऊपर ट्रैप होने शुरू होंगे होंगे। हम लोग क्विकली स्कैल्प जो करेंगे वो एक पुट साइड पे स्कैल्प करेंगे, मतलब क्या है कि एक पुट तुरंत से बाय कर लेंगे, ठीक है। एंड पुट बाय करने के बाद और तुरंत ज़्यादा देर नहीं रखेंगे। रीज़न क्या है, मार्केट नियरली सपोर्ट के आसपास खुल रहा है। Bank Nifty की अगर मैं बात करूँ फोर्टी थ्री सिक्स वन सिक्स के आसपास है और nifty पाँच सौ पैंतालीस मतलब फाइव सिक्सटी फाइव के भी रेजिस्टेंस के नीचे है। तो यानी हम लोग खुलते ही शॉर्ट करेंगे। फाइव सिक्सटी फाइव का बीस पॉइंट का जो हमारा सपोर्ट था वो रेजिस्टेंस का काम करेगा, वहाँ का एसएल रखेंगे। लेकिन मैं ऑप्शन पे ही ट्रेड करूँगा क्योंकि ऑप्शन में फटाफट से ऑप्शन गलते हैं और वो हैं। तो एक ट्रेड तो हमने ये ले लिया, फिर सेकंड ट्रेड हम लोग कॉल जो देखेंगे जहाँ पे अगर रेट पे आएगा तो वहाँ पे शॉर्ट करेंगे, नहीं तो नहीं करेंगे, छोड़ देंगे सिंपली। ज़्यादा ट्रेडिंग ओवर ट्रेडिंग की जरूरत ही नहीं पड़ती है ना, वो चीज़ है। ओके, ये लगा लिया फिर nifty.
छः सात ये लगा लिया। कर रहा क्या है, लॉजिक सिंपल है, कोई वो नहीं है इसमें, है ना। सिंपल लॉजिक क्या चीज़ है आपकी कि मार्केट में आपका सपोर्ट के नीचे खुल रहा है मार्केट, एक चीज़, और दूसरा हम लोगों ने देखा है कि कल पुट बाइंग हुई है। यहाँ पे क्या दिख रहा है अपने को, सी पी राइटिंग में यहाँ पे इकतालीस रुपये पैंतालीस पैसे पे आपकी उन्नीस छः सौ पचास की पुट को बाय किया गया है, ठीक है। तो ये अपने देख के गए थे कल के डेटा, आपने डेली एनालिसिस की अगर वीडियो देखते हो उसमें मैंने बता भी रखा है ये सेम चीज़ कि मार्केट जो है आपका वो क्या है, नेगेटिव डेटा है। कैसे नेगेटिव डेटा पता किया था हम लोगों ने, nifty लगाया था, ठीक है। ऑप्शन चेन, ऑप्शन चेन आपकी ये आ गई, ठीक है। टोटली ह्यूज कॉल रेटिंग थी, ठीक है। पुट राइटर्स आपके वो है नहीं। यही सेम चीज़ मैंने आपको मुद्दा पता है क्या, यही समझाने का जो ये सेशंस हैं। ये फोर्टी वन रुपीज़ पे लोगों को लग रहा है पुट शॉर्ट करके गए यहाँ पे, अच्छा पच्चीस लाख का वही बैठा है तो पुट शॉर्ट है। अब मैंने आपको यहाँ पे जो दिखाया था that is not a put short, that is a put buying, correct. वो आपको ऑप्शन चेंज क्या, ये जो आप देखते हो डेटा का एनालिटिक्स करते हो वो उसमें आता है। तो यही डिफरेंस होता है एक नॉर्मल चीज़ में जो दिखता है वो it's not always right, correct. तो वो चीज़ है। अभी क्या ये पुट राइटर्स जो होंगे पैनिक में आएंगे जो पुट राइट करके गए, ठीक है। इसीलिए पहला ट्रेड अपने को पुट साइड का मिल जाएगा और वो बहुत लंबा नहीं चलेगा, उसको चलाना भी नहीं है लंबा, ठीक है। वो फटाफट से स्कैल्प करके बाहर आ जाना है, ठीक है। सिंपल लेवल सपोर्ट रेजिस्टेंस का अगर आप देखोगे तो इससे नीचे है, ठीक है। और आपका हैवी वेट्स के सपोर्ट रेजिस्टेंस ये है, सब लोग सपोर्ट पे खुल रहे हैं तो अपने को आ, वो नहीं करना, सपोर्ट बहुत लंबा शॉर्ट को नहीं रखना, ठीक है। अभी भी थर्टी सेकेंड्स है मार्केट खुलने में, लेट्स सी। तो खुल गया। ओके, इसने ना बहुत ऊपर पे मेरे को दिया है, मतलब ट्रेड जो है वो बहुत ऊपर पे दिया है रादर देन नीचे पे देने की जगह, इसीलिए आपका लॉस में आ रहा है। क्यों आ रहा है? बिकॉज ट्रेड मिला है बहुत ऊपर।
यहाँ देखोगे तो आपको प्रॉफिट इसमें आ रहा है। क्यों आ रहा है? क्योंकि वो ट्रेड वाला जो था वो गलत मिल गया था, मतलब जो nifty का था, करेक्ट। तो इसको मैं स्कैल्प करके एक बार इसका प्रॉफिट अपने को बांध लेता हूँ, ठीक है। और ये वाला जो है अपना nifty का, इसको भी मैं अपना काट के बांध लेता हूँ, ठीक है। तो हुआ क्या, गड़बड़ी हो गई। अभी ये हालांकि जा रहा है ऊपर ही, ठीक है, गड़बड़ी हो गई, इसने बिल्कुल ऊपर पे दे दिया मेरे को बाय करके। कहाँ पे दिया था इसने? सिंपली फिफ्टी फाइव रुपीज़ पे, ठीक है। और पहला जो दिया था उसने काफ़ी ऊपर पे दे दिया, मतलब मैंने जो लगाया आ, वो थोड़ा ऊपर पे दे दिया, फिफ्टी फाइव, फिफ्टी फाइव और फिफ्टी फाइव, ठीक है। हालांकि देखो नीचे जा रही, जा रहा है ये नीचे, अपने को कोई दिक्कत नहीं है, अपने दोनों ही ट्रेड में one eighty five, one eighty six, ठीक है, वो चीज़ अपने को दिख रहा है क्विकली। और जाने जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है, क्योंकि पुट राइटर्स आपके ट्रैप हो गए। अपने को कुछ नहीं था, क्विकली स्कैल्प करना था, सिक्स सेवन परसेंट का रिटर्न भी ओके रिटर्न है ना। अब मैं करूँगा क्या यहाँ पे, मैं जो मेरी स्ट्रेटेजी है अभी, ये तो ऑब्वियसली तो ऑप्शन बाइंग के है अकाउंट है, ऑप्शन सेलिंग की मैं बात करता हूँ तो क्या होगा, <clears throat> एक पुट को मैं शॉर्ट करूँगा, ठीक है। पुट शॉर्ट करने के बाद रीज़न क्या है पुट शॉर्ट करने का, अभी नहीं, जहाँ भी एक नेगेटिव एक्शन दिखेगा पुट साइड में, क्योंकि मैंने बताया ये सारी चीज़ें आपकी सपोर्ट पे आ गई हैं, इंडेक्स आपका सपोर्ट पे आएगा, तो ये जहाँ पे भी सपोर्ट लेगा उधर की तरफ बॉटमिंग के सिग्नल मिलेंगे, वहाँ पे अपने लोग करेंगे। सिंपल अपना लॉजिक था, कोई <clears throat> वो नहीं था। scalping के पीछे का रीज़न भी था, हमें क्विकली बाहर भी निकलना था, ठीक है। ये थोड़ा सा अगर ऊपर पे नहीं आता, क्योंकि नीचे पे अगर मिल जाता, कि यहाँ तक गया था फोर्टी थ्री के आसपास गया था, है ना, तो ज़्यादा बेहतर था। अब देखो आ गया, इसलिए इसमें जो है अपने को वेट करने का जरूरत नहीं, बहुत सिंपल ट्रेड था, मतलब ऐसा होता है ना जो अपने को पता होता है वो वाला ट्रेड था। अब देखो नीचे आएगा ये हंड्रेड परसेंट। अभी अब देखोगे ना पुट साइड में, सपोर्ट साइड में पक्का नीचे आता है, ठीक है। चाहे तो मैं अभी, चलो ठीक है, अभी मैं आपको जो समझाना है थोड़ी देर मार्केट में वेट करते हैं। अब वेट कहाँ करेंगे, थोड़ा डेटा बनने देंगे। डेटा कहाँ से, ये तो आपको हो गया प्री मार्केट में चेक करना है इसको, ठीक है आपको। और जो मुझे मेन उसमें चेक करना होता है वो मैं अपना किसमें जाता हूँ, जो आपको RV सेटअप का डेटा मिलता है, जहाँ पे आपको टॉप बॉटम जैसी बनेगा उसमें हम लोग पुट शॉर्ट की तरफ जाएंगे, ठीक है, क्योंकि पुट्स महंगी चल रही हैं, है ना। कॉल बाइंग की तरफ इसलिए जाएंगे बिकॉज मार्केट में डेटा आपका नेगेटिव है, करेक्ट। तो अभी मैं अगर जाता हूँ तो ये अपना सिंपली यहाँ पे डेटा देखेंगे, ठीक है। अभी अभी गलती से भी पुट शॉर्ट के बारे में अभी नहीं, जब तक कि डेटा में आपका पॉजिटिविटी ना आए, ठीक है। यहाँ पे आपका ये डेटा दिखता है, अभी चल नहीं रहा है, नौ बीस के आसपास आएगा तो स्टार्ट हो जाएगा, है ना। तो ये डेटा हम किस लिए देखते हैं हम लोग RV सेटअप पे, कि इंटरडे में मार्केट का क्या हाल चल रहा है, ठीक है। और वो वाला डेटा किस लिए है, ताकि अपने को पता चले। आपको मैं जो मेन चीज़ आपको क्लियर करना चाह रहा था वो ये चाह रहा था कि जो nifty पे लोगों को दिखता है ना, this is are put writers, this is are put writers, these are not put writers. आप समझो बात को, ये तो कॉल राइटर्स हैं, ऑब्वियसली बात है, मैंने आपको सब चीज़ें समझाई है। यही चीज़ मैं आपको डेली बेसिस पे सेशन में भी समझाता हूँ कि आपको जो सिंपली दिख रहा होता है ना ऑप्शन चेन में, वो उतना ईजी नहीं होता है। मतलब ऑप्शन चेन में अगर आपको यहाँ पे लोग क्या दिख रहा है कि आप पुट बायर्स हैं, सारे पुट राइटर्स हैं, पुट राइटर्स हैं, पुट राइट कर रहे हैं, है ना, वो सेम चीज़ है, सेम कॉन्सेप्ट।
अब ये मार्केट नीचे जा रहा है लेकिन आप देखोगे पुट नहीं बढ़ रही है। क्या दिख रहा है कि मार्केट आपका नीचे है और आपका पुट साइड में देखोगे तो पुट आपकी वो है, दिख रहा है, तो वो चीज़ है सिंपली, ठीक है। तो अभी मैं इसको ओवर करता हूँ और मैं आपको पूरा डिटेल में इसको आगे जो अभी भी दिन के दौरान उसको रिकॉर्ड करूँगा, बिकॉज मेरे को आगे कॉल्स वगैरह भी नहीं होती है, है ना। तो अभी के लिए इतना ही।
नाउ आपने वीडियो पूरी देख ली होगी। अब हम लोग चलते हैं इसके गूगल शीट पर एक एक करके डिस्कस करते हैं कि किस तरीके से आपका सेलिंग बाइंग का रेट है। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आपको कुछ बेसिक से कॉन्सेप्ट सिखा दूं, बस बहुत बहुत ईजी से कॉन्सेप्ट है, क्योंकि वो थोड़े से हम लोगों ने अलग तरीके से पढ़े होते हैं। क्या पढ़े होते हैं? लॉन्ग मतलब हम लोग तेजी मानते हैं और शॉर्ट मतलब हम लोग मंदी मानते हैं। शॉर्ट कवरिंग मतलब हम लोग तेजी मानते हैं। बस इसको दिमाग से अभी फिलहाल के लिए निकाल देना। समझना क्या होता है कि मैंने पुट बाय करी है, ठीक है, इसका मतलब क्या है, मैंने मंदी बनाई हुई है। दूसरा काम क्या होता है, मैं मंदी बनाने के लिए कॉल शॉर्ट करता हूँ। तो ये क्या होता है आपके बेयर के ट्रेड्स। बिल्कुल बेसिक से लेके चल रहा हूँ ताकि ना धीरे धीरे करके जो लोग बिल्कुल एब्सोल्यूट बिगनर है उनको भी समझ में आ जाए। ये सब बनाने की मुझे जरूरत नहीं है, अभी मैं आपको रेट वगैरह सब इसमें ना लिखे हुए आएंगे कि किस किस रेट पे है किस पे नहीं है, वो सब पहले से लिखा हुआ। लेकिन क्योंकि यहाँ पे ए टू जेड वाले भी लोग होंगे ना, तो उनको समझना होता है, जो लोग सीखना चाहते हैं बेसिकली पूरी तरीके से उनके लिए है, ठीक है। तो वरना आप इस पार्ट को स्किप कर दोगे, सीधा आप software पे आ जाओगे, फिर वहाँ से देख लोगे। अभी अपने चलते हैं, बेयर का हो गया एंड देन आपका बुल के ट्रेड्स क्या होते हैं, या तो आप कॉल को बाय करते हो, ठीक है, या फिर आप पुट को शॉर्ट करते हो। यही दो बुल के होते हैं। ऑप्शंस का है टोटली नो फ्यूचर्स, ठीक है, फ्यूचर्स नहीं, फ्यूचर में कॉस्टिंग भी ज़्यादा होती है और रिस्क भी ज़्यादा होता है। अगर मैं बात करता हूँ इसमें क्या होगा, सबसे पहले होता है ओ आई यानी ओपन इंटरेस्ट बढ़ रहा है, ठीक है, और आपका प्राइस जो है वो भी बढ़ रहा है। प्राइस किस चीज़ का बढ़ रहा है, पुट का हो सकता है या कॉल का हो सकता है। किस चीज़ का प्राइस होते हैं, दो ही के होते हैं ना, या तो आपका सी का होगा या आपका पी का प्राइस होगा। सिमिलरली ओ आई भी दो ही चीज़ के होंगे, या तो आपका सी ई का होगा या आपका पी ई का होगा, करेक्ट। तो प्राइस बढ़ रहा है एंड ओ आई भी बढ़ रहा है, इसका मतलब क्या होता है, सिंपली आपका लॉन्ग है। अभी ये हमने डिस्कस नहीं किया कि लॉन्ग कॉल है या लॉन्ग आपका पुट है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है, बस याद रखना लॉन्ग है मतलब ओ आई ऐड हो रहा है और प्राइस भी बढ़ रहा है। देन सेकंड चीज क्या होती है आपकी, ओ आई बढ़ रहा है एंड प्राइस गिर रहा है, ठीक है। इसमें क्या होता है, शॉर्ट होता है। शॉर्ट क्या होता है, कुछ भी हो सकता है, मैंने सी भी शॉर्ट कर सकता हूँ, मैं आपकी पी भी शॉर्ट कर सकता हूँ। अब आपको एक चीज ध्यान समझनी होगी, क्या ऑप्शन बायर वहां पैसा कमाता है जहां ऑप्शन सेलर डरता है। क्या स्टेटमेंट में मैंने बोला, ऑप्शन बायर वहां पैसा कमाता है जहां ऑप्शन सेलर डरना चालू होता है। क्यों ऐसा होता है, इसी पे तो हम लोग शॉर्ट कवरिंग का ट्रेड को लेंगे। अभी मैं आपको एग्जांपल्स दिखाऊंगा उस केस में, ठीक है। तो सिंपली क्या है, <clears throat> हमें दो तरीके के ट्रेड लेने हैं। एक होता है कॉन्ट्रा ट्रेड, जहां पे आपका ऑप्शन सेलर्स के थ्रू हम लोग
nifty Bank Nifty के सेलिंग के पॉइंट्स को निकालते हैं, एक चीज़। दूसरी चीज़ क्या होती है, शॉर्ट कवरिंग का ट्रेड, मतलब शॉर्ट कवरिंग के ट्रेड दस में से तीन बार आते हैं, सात बार मार्केट रेंज में रहती है, मतलब Bank Nifty ऊपर भी जाती है नीचे भी आती है, दोनों साइड मिलते हैं सात बार। तो सात बार तो आप कॉन्ट्रा ट्रेड वाले सेटअप को यूज करोगे कि जहाँ पे उनकी सेलर्स का एरिया है बायर्स का एरिया, वहाँ बाय करना है, जहाँ सेलर्स का एरिया सेल करना है। और तीन बार आपको शॉर्ट कवरिंग को प्लान करना है, वो भी हम लोग सब देखेंगे, ठीक है। अभी बस इतना समझ लो कि ओआई बढ़ रहा है, प्राइस बढ़ रहा है, मतलब लॉन्ग हो रहा है, डजेंट मैटर, कॉल भी हो सकता है पुट भी हो सकता है। ओआई बढ़ रहा है, प्राइस गिर रहा है, दैट मीन शॉर्ट हो रहा है, ठीक है, ये आपका हो गया। देन आपका तीसरा पॉइंट क्या आता है, ओआई आपका गिर रहा है एंड प्राइस आपका बढ़ रहा है। सीधी सी बात है, जो लोग शॉर्ट कर रहे हैं ओआई घट रहा है यानी शॉर्ट कवर हो रहे हैं, ठीक है। और प्राइस आपका गिर रहा है, इसका मतलब सॉरी प्राइस आपका बढ़ रहा है, इसका मतलब क्या हो रहा है, शॉर्ट कवर हो रहे हैं, ठीक है। डजेंट मैटर, कॉल भी हो सकता है पुट भी हो सकता है ना। देन आपका क्या केस आता है, ओआई आपका घट रहा है यानी ओपन इंटरेस्ट घट रहा है एंड प्राइस आपका घट रहा है, ये केस होता है लॉन्ग अनवाइंड का, ठीक है। बस हो गया काम खत्म। तो मैं इसमें अगर बात करता हूँ कि तेजी मत, इसे इसमें कॉमन चीज़ क्या है, कैसे निकले, जब जब ओआई बढ़ता है तब तब आपके लॉन्ग या शॉर्ट होते हैं, और जब जब ओआई घटता है तब आपके कॉन्ट्रैक्ट्स अनकवर होते हैं, शॉर्ट अनकवर, शॉर्ट कवर होते हैं या लॉन्ग अनवाइंड होते हैं, ठीक है। ये चीज़ है सिंपली ऐसे याद रखने का तरीका। <clears throat> फिर मैं बता रहा हूँ कि आपको ये सब देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी अगर मैं सिंपली आपको वहाँ पे ले जाऊँ, लेकिन ये ना आपको लॉजिक समझ में आ गया ना। मैं हमेशा से एक चीज़ चाहता हूँ कि एक बार लॉजिक किसी चीज़ में समझ में आ जाएगा ना, फिर आप खुद के भी सेटअप बनाने के लिए आगे काम में आ जाओगे। वेरेस हम लोग होते हैं ना, जब हम लोग बचपन में पढ़ाई करते हैं तो रट के पास हो जाते हैं। रट के पास होने का मतलब क्या होता है, फिर आप जब पढ़ाई एक्चुअल में उसको इंप्लीमेंट कर पाते हो तो कर ही नहीं पाते, वो नाम की डिग्री रह जाती है। तो समझ के हमको काम करना है, ठीक है, सिंपली हो गया। इसके बाद अगर मैं बात करता हूँ, ये सारी चीज़ हम लोगों ने नोट कर ली है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। अगर मैं बात करूँ, अब मैं अपने आप से क्वेश्चन पूछता हूँ, ओआई बढ़ रहा है, ध्यान समझना, और प्राइस बढ़ रहा है, लेकिन किस चीज़ का, कॉल का, मतलब कॉल साइड का ओआई भी बढ़ रहा है और प्राइस बढ़ रहा है, इसका मतलब कॉल बाइंग हो रही है। ओआई घट रहा है और प्राइस बढ़ रहा है, मान के चलो ये कॉल का हो रहा है, तो कॉल का ओआई घट रहा है और प्राइस बढ़ रहा है, इसका मतलब क्या है, कॉल साइड की शॉर्ट कवरिंग आई हुई है, ठीक है। मतलब कॉल जो शॉर्ट करके गए थे उन वो कवर कर रहे हैं। प्राइस बढ़ता है ना, प्राइस बढ़ता कब है, जब आपका मार्केट में बाइंग ऑर्डर पंच होते हैं, ठीक है। प्राइस घटता कब है, जब मार्केट में सेल के ऑर्डर पंच होते हैं। एक केस कोई भी ऐसा देख लेते हैं कि लेट से आ, आपका पुट साइड का ओआई घट रहा है और प्राइस बढ़ रहा है, पुट साइड का ओआई घट रहा है यानी पुट साइड की शॉर्ट कवरिंग आई है, पुट साइड की शॉर्ट कवरिंग आपकी मंदी होती है, ठीक है। पुट साइड की शॉर्ट कवरिंग यानी लोग जो लोग पुट शॉर्ट करके गए थे वो लोग अनकवर करने आ रहे हैं, और पुट साइड की आपकी सिंपली ठीक है, तो वो पुट साइड की क्या होती है, ये आपका बेयर होता है। कॉल साइड की शॉर्ट कवरिंग आपकी बुल होती है। क्यों? जो लोग कॉल शॉर्ट करके बैठे थे अब वो अनकवर कर रहे हैं और हमने क्या देखा है, प्राइस बढ़ता है, ओआई घट रहा है, that mean short cover होता है, ठीक। चलो ये बात समझ में आई काफ़ी हद तक, देखिए दोबारा देख लेना अगर नहीं समझ में आता है, ठीक है। अब इसमें क्या क्या चीज़ें हैं, यहाँ पे आपको सारी चीज़ें हैं। RV सेटअप जो चल रहा है वो तो चलता ही रहेगा, इन एडिशन टू that आपको एक शीट और मिलेगी, ठीक है। उस शीट में क्या लिखा होगा कि यहाँ पे आपकी अपर रेंज कैसे ओआई के बेसिस पे आई। सबसे पहले हम लोग क्या देखते हैं, यहाँ पे आए फ्री ओआई एडेड, ठीक है। ये ओ आई एडेड जहाँ कहाँ कहाँ पे आपका मैक्सिमम आज के दिन ओ आई एडेड हुआ है, जैसे आप यहाँ पे देखोगे उन्नीस अक्टूबर में उन्नीस आठ सौ, उन्नीस छः सौ, ठीक है। ये ना ये पूरी जनता जानती है कहाँ पे ओ आई बैठा है, कहाँ पे नहीं बैठा है, वहाँ पे शॉर्ट आ रहा है नहीं, मतलब वहाँ से सपोर्ट बन रही है, रेजिस्टेंस बन रही है, ये सब बहुत हम लोग जब बचपन की बातें होती हैं, मतलब इस तरीके से समझ लो। तो वो एक सेकंड चीज़ होती है, बस उससे एक मोटा मोटा आइडिया लग जाता है कि वीक में आपकी रेंज, जो लोग ऑप्शंस को स्ट्रेटेजी डिप्लॉय करते हैं ना वीकली मंथली, उनके लिए रेलेवेंट होता है कि आपने कहाँ पे वही बैठा है तो वहाँ पे से नीचे जाएगा तो होगा। इंट्राडे ट्रेडिंग की अगर मैं बात कर रहा हूँ, इंट्राडे ट्रेडिंग में तो इसको अपोजिट करना होता है, मतलब कहाँ पे शॉर्ट कवरिंग आ रही है कहाँ पे नहीं आ रही, ठीक है। देन सेकंड चीज़ है ग्लोबल फैक्टर्स है। ये ग्लोबल फैक्टर्स अभी उसने अपडेट नहीं करे, वरना आपको उसमें दिख जाएगा। इसमें हम लोग क्या देखते हैं, क्रूड देखते हैं। एक नज़र मार ली, क्योंकि क्या होता है ना, कल का जिस दिन मार्केट में, अभी मैं चार्ट में दिखा दूंगा, कल का दिन मार्केट में जो एक बात ब्लड बात आया था ना, पता है क्या हुआ था, ग्लोबल मार्केट नहीं गिरी थी, क्रूड भाग गया था, ठीक है, क्रूड भाग गया था उसकी वजह से। सेकंड चीज़ आपकी बॉन्ड यील्ड्स, ठीक है, अगर बॉन्ड यील्ड्स बहुत सिग्निफिकेंटली बढ़ रही हैं, ठीक है, तो क्या दिक्कत आएगी आपकी, एफ आई एस पैसा खींचेंगे, डॉलर इंडेक्स होता है, ठीक है, वो बेसिक बेसिक चार पांच चीज़ें आपकी, जिससे बस एक बार नज़र मार ली ताकि एग्रेसिव होना या नहीं होना है वो पता चल जाएगा, ठीक, बस कोई ऐसा वो नहीं। देन मैंने यहाँ पे आपको एक चीज़ और अब सीखने वाली क्या है कि आपको अगर इंडेक्स में ट्रेडिंग करते हो nifty, Bank Nifty, Fin Nifty के अंदर, तो बस आपको यहीं पे ध्यान रखना है और कुछ करने की जरूरत नहीं है। H D F C bank के सपोर्ट रेजिस्टेंस, ठीक है, अगर मैं बात करता हूँ पंद्रह सौ सात से आज लौटा था, ये नाइन थर्टी फोर से आज लौटा था। और आपका I T, Nifty I T किस लिए ज़रूरी होती है, nifty के लिए, एग्जैक्टली इकतीस तीन सौ पैंतालीस से लौटी थी। मतलब मैंने इसमें क्या देखा है, ठीक है, nifty और Bank Nifty, ठीक है, nifty को चलाने वाले दो कंपोनेंट, तीन कंपोनेंट होते हैं, कौन से, एक होती है Bank Nifty, एक होती है आपका रिलायंस और एक होता है आपका nifty IT, ठीक है। ये तीन कंपोनेंट्स आपके चाहिए होते हैं जो nifty को ट्रेड कराते हैं, ठीक है। Then bank Nifty, अब ये software scalping का तो मैं अभी आया नहीं हूँ, scalping कैसे करनी है वो तो मैं बताऊंगा, लेकिन यहाँ पे जो जो चीज़ों को ज़्यादा तरीके से ट्रेड करते हैं वो उनके लिए भी होता है। Bank Nifty में आपको कौन से हैं, H D F C bank, S B I और आई सी आई सी बैंक, ये तीन बैंक ली। कोटक बैंक और एक्सिस बैंक ले सकते हो, वो ऑप्शनल है, ठीक है। तो उसके सपोर्ट और रेजिस्टेंस, अब यहाँ पे आता है नेक्स्ट चीज जो मैं डेली एनालिसिस में भी बताता हूँ। अब जब भी मैं डेली एनालिसिस बताऊंगा ना, मैं ये वीडियो का रेफरल दे दूंगा कि ये वीडियो देख लेना जाके, इसमें पता चल जाएगा।
मान लो सारे स्टॉक सपोर्ट पे आ गए तो आपको वहां पे अपना मुनाफा बांध लेना है, ठीक है। सारे का मतलब मेजोरिटी, मेजोरिटी कैसे होगी, अगर बैंकिंग सेक्टर देख रहे हो तो एच डी एफ सी और एस बी आई दो कम से कम, या एस बी आई और आई सी आई सी आई दो कम से कम, या एच डी एफ सी और आई सी आई सी आई दो कम से कम, मतलब कम से कम दो आपके सपोर्ट से लौट रहे हैं। अपने Bank Nifty के शॉर्ट्स के सौदे काट लो, प्रॉफिट बुकिंग जो लोग कहते हैं ना कि कहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग करनी है वो, ठीक है। या फिर मार्केट में सारे रेजिस्टेंस पे आ गए, सारे मतलब मेजोरिटी, जब सब रेजिस्टेंस पे आ गए उस केस में क्या आपने बाइंग के सौदे काट लो। अगर लेट से ये सपोर्ट आ रही है, एक बार सपोर्ट से लौट के आ गए, फिर बाद में इस ब्रेकडाउन दे रहे हैं, तो उस केस में क्या कर सकते हो आप, शॉर्ट कवरिंग को प्लान कर सकते हो। ये प्लस अभी जो मैं आपको scalping का सेटअप बताऊंगा ना, उसमें आप शॉर्ट कवरिंग देख सकते हो, ठीक है। तो ये, ये क्या होता है, डेली बेसिस पे आपको सपोर्ट रेजिस्टेंस मिल जाती है, जिससे आपको आइडिया लग जाता है कि यार मार्केट में बड़ा मूव आएगा या नहीं आएगा। कल सारे लोगों ने सपोर्ट तोड़ दी थी, ठीक है, तो मार्केट गिर गई। नेक्स्ट आते हैं अपने लोग लेवल्स पे। ना ये लेवल्स हम लोगों ने कैसे निकाले हैं, ठीक है, ओ आई बेस्ड लेवल निकाला है, चार्ट बेस्ड लेवल निकाला है। आज रेजिस्टेंस में एग्जैक्टली मार्केट यहीं से चौवालीस हज़ार बीस के आसपास से ही मार्केट नीचे गिरी थी और forty three thousand five ninety, five fifty के आसपास से मार्केट ऊपर लौटा था। आज हम लोगों ने सब पूरी दुनिया नेगेटिव थी, हम लोगों ने बाय किया था। क्यों किया था? क्योंकि पता है सपोर्ट आ रहा है। अभी मैं आपको दिखाऊंगा डेटा पे भी सब चीज़ें, तो पता चल जाएगा, है ना। तो थोड़ा सा आउट ऑफ द लीग हमें इंट्राडे में ट्रेडिंग करनी पड़ेगी। नाउ ये आता है आपका nifty Bank Nifty का कॉल और पुट राइटिंग का, ठीक है, Bank Nifty सीईपी और फिन nifty सीईपी। अभी मैं चार्ट पे एक चीज़ दिखाऊंगा, वो चीज़ ध्यान रखना, नोट करके रख लो कि जैसे ये कोई पर्टिकुलर लेवल है, ऑप्शन का चार्ट हम लोग खोलेंगे तो इसके ऊपर जब जाना शुरू करेगा किस तरीके से आपको वो देखना, वो चीज़ मुझे को अभी बतानी, बस इसको पॉइंट को अभी नोट कर लो कि हम चार्ट को देखना है इसको, ठीक है। अभी यहाँ पे क्या देख रहे हो कि nifty के अपर रेंज हो गई, कॉल राइट जो है यहाँ पे लिखा है स्ट्राइक प्राइस, ठीक है। ये क्या है, आपकी डेट है, इधर आपकी डेट मेंशन है, इधर आपका स्ट्राइक प्राइस मेंशन है, ठीक है। ये हो गया आपका कॉल साइड, ऊपर क्या है कॉल साइड। पुट साइड में क्या है आपकी, अब यही सेम चीज़ जो क्लिप आपने देखी थी ना, मैंने डेली एनालिसिस के अभी एडिटर ने लगाई थी, उस क्लिप में मैंने आपको बताया था कि ओआई खड़ा था वहाँ पे, वो ओआई पुट शॉर्ट का नहीं था, वो पुट बाय का ओआई था, वही सेम चीज़। तो ये यहाँ पे भी मेंशन करी थी वो चीज़। तो डेली बेसिस पे आपको एक बार आप मॉर्निंग में जब ट्रेडिंग करने से पहले जाते हो तो आप इसमें नज़र मार सकते हो, ताकि आपको पता चल जाएगा प्रॉफिट बुकिंग कहाँ करनी है नंबर वन, और नंबर टू आपको फ्रेश शॉर्ट या फ्रेश लॉन्ग कहाँ करना है, ठीक है। सेम चीज़ Bank Nifty में भी होता है। Bank Nifty में ये देखो, ठीक है, यहाँ पे कॉल शॉर्ट है आपकी 360 इसके पास, ठीक है, एंड then आपका ये। तो आपने क्या करना है, जब भी ये सारे ही चार्ट को अपने उसमें वॉच लिस्ट में ऐड कर लेना है, जैसे आप कोई भी ब्रोकर होगा, जो जो मैंने इसमें ये दे रखी है स्ट्राइक प्राइसेस 44 200 44, ये ऐड कर लिया। अगर मार्केट में गलती से इस जगह पे आता है, लेट से 400 का आपका प्राइस पे राइटिंग दिखाई है मैंने आपको, तो अगर ये ना आगे भी काम आती है, मतलब वीकली जो होती है वो अग, ये क्या है, ये अक्टूबर सीरीज की आपकी
ये है, ठीक है, software अक्टूबर सीरीज़ का है, नवंबर में आपको फ्रेश दूसरा मिलेगा। तो क्या होता है, कभी कभार आपको दिखेगा यार ये चार सौ रुपये पे कॉल राइटिंग है, पैंतालीस हज़ार तब मार्केट चल रहा था उस टाइम पे जब ये चार सौ रुपये का कॉल का रेट था। अब दोबारा से पैंतालीस हज़ार पे आ गया, लेकिन कॉल का रेट तीन सौ रुपये है। क्यों? Because theta बदल गया। तो क्या देखा आपने कि पैंतालीस हज़ार पचास के ऊपर ब्रेकआउट हो गया, स्पॉट में तो ब्रेकआउट आ गया, लेकिन ऑप्शन में ब्रेकआउट ही नहीं है। वो ऑप्शन को कॉल राइटर डरा ही नहीं अभी। मैंने वो क्या बताया था कि शॉर्ट कवरिंग तब आती है जब कॉल राइटर्स या पुट राइटर्स ट्रैप हो जाते हैं, तब आप शॉर्ट कवरिंग को प्लान करो, नहीं तो आप कॉन्ट्रा पे कर सकते हो। तो करना क्या है, लेट से चार सौ रुपये पे आई, ये आपका एक लेवल है। फर्स्ट टाइम जैसे चार सौ पे आती है, दो मिनट का चार्ट हम लोग लगाएंगे। इस दो मिनट के चार्ट पे हम लोग आपका नेगेटिव एक्शन जैसे दिखेगा इसके नीचे आपको शॉर्ट कर देंगे। कितना एसएल बैठता है, मैंने अभी आपको स्टार्टिंग में बताया था, Bank Nifty में पच्चीस तीस पॉइंट का एसएल बैठता है और nifty में आठ दस पॉइंट का बैठता है। आप ध्यान समझना, ये जब नीचे आता है ना तो उस टाइम पे क्या होता है, जब ये वापस जाएगा तो आपका कॉस्ट टू कॉस्ट पे निकाल सकते हो एक चीज़, नहीं तो वन इस टू टू, यानी कि बीस पॉइंट मुझे nifty के अंदर प्लान करने हैं और Bank Nifty में पचास पॉइंट के अंदर मुझे प्लान करने हैं। तो वहाँ पे आपका वन इस टू टू पे निकालना, वो निकल जाओ, कंसिस्टेंटली करोगे आराम से दस में से सात ट्रेड आपको बहुत बढ़िया एक्यूरेसी के साथ मिलेंगे, ठीक है। तो ये ना जो ऑप्शन चेन हम लोगों ने स्टार्टिंग में देखी थी कि पुट बाय है पुट सेल है, वो आपको यहाँ से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। Then next आपका आता है ये फिन nifty का है, ठीक है। इसी पे मैंने ट्रेड लिया था, खुलते ही पुट बाय का ट्रेड लिया था, because आप खुलते ही वो फंस गए थे, पुट राइटर्स आपके सारे फंस गए थे, ठीक है। ये वाली कॉल आपकी कॉल का रेट यहाँ, मतलब स्ट्राइक प्राइस यहाँ होती है और ये आपका होता है। ये आपको डेली बेसिस पे पंद्रह मिनट पे काम करना है मार्केट क्लोज होने के बाद। चलती मार्केट में तो डेटा अलग है, वो तो है ही है, ठीक है। उसमें आपको बहुत क्लियर आइडिया मिल जाएगा, प्रॉफिट बुकिंग के लेवल्स मिल जाएंगे, सपोर्ट रेजिस्टेंस मिल जाएगी, वो सारी चीज़ें आपको अगर आप इंडेक्स ट्रेडिंग करते हो, ठीक है। एक चीज़ और नोट कर लेना, वो नोट करने वाली क्या चीज़ है, ये जो डेट है, ये डेट आपकी एटीन अक्टूबर, यानी ये वाला जो है मेरा सीईपी का डेटा जो है ये एज ऑन डेट का है, मतलब जो अठारह अक्टूबर का है, यानी एटीन अक्टूबर की डेट का है ये, ठीक है। वेर जो सपोर्ट रेजिस्टेंस होती है ना, ये आपकी नेक्स्ट डे की हो रही है। मतलब क्या होता है, डेटा के हिसाब से मैं आपका सपोर्ट रेजिस्टेंस निकाल के देता हूँ, तो वो सपोर्ट रेजिस्टेंस नेक्स्ट डे की है, ठीक है। मतलब एटीन्थ की शाम को अगर आप एनालिसिस कर रहे हो या नाइनटीन्थ की मॉर्निंग पे एनालिसिस कर रहे हो, तो सपोर्ट रेजिस्टेंस तो आपको अगले दिन की मिल रही है, ठीक है। लेकिन जो डेटा होता है ये आपका एक दिन पहले का होता है, ऑब्वियस सी बात है, कंफ्यूजन ना क्रिएट हो तो बस ये ध्यान रखना, बस सपोर्ट रेजिस्टेंस वाला जो है, अब जैसे ये है आपका, यहाँ पे आपका ये निकला है नाइनटीन फोर नाइनटीन अक्टूबर, ठीक है। और अगर आपको ये शीट चाहिए तो आप सिंपली मैसेज कर देना, hi I want revised revise RV setup, ठीक है। ये आप मैसेज कर देना तो आपको ये मिल जाएगा, ठीक है। और कहाँ पे करोगे, आपको WhatsApp पे नंबर मेंशन आ रहा होगा वहाँ पे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब थोड़ा सा अपने लोग ट्रेड को मैं आपको बताता हूँ किस तरीके से था। सबसे पहले आप क्या देख रहे हैं यहाँ पे, इंट्राडे वाली वीडियो देखोगे ना, आपको बहुत हद तक नॉलेज आ जाएगी, ठीक है। उससे आपको आइडिया लग जाएगा। अगर मार्केट आपका गैप अप खुलता है या गैप डाउन खुलता है तो उसमें किस तरीके से ट्रेड करना है वो आपको पूरा आपको समझ में आ जाएगा। यहाँ पे हम लोगों ने क्या था, market is opening gap down, ठीक है। मैसेज का टाइम क्या है, seven thirty five, because S G X nifty आपका डाउन चल रहा था। एक दिन पहले आपकी सेलिंग आई हुई थी, ठीक है। सेलिंग आती तो कभी भी प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है, बिकॉज शॉर्ट सेलर्स एक टाइम में बहुत अच्छा प्रॉफिट हुआ ना। आप सोचो आपको 500 पॉइंट गैप डाउन मिल जाए, आप nifty बैंक शॉर्ट करके गए हो, तो आप क्या करोगे, प्रॉफिट बुक करने वो कभी भी आ जाता है। वो हम लोगों ने गैप डाउन गैप डाउन वाली सीरीज देखी है, इसको दिखाने का कोई फायदा नहीं है, बट मैंने आपको स्ट्रेटेजी समझाई थी, सेम स्ट्रेटेजी हम लोगों ने डिप्लॉय भी करी थी। सेकंड ट्रेड जो अपने अंदर था स्ट्रैंगल स्ट्रेडल शॉर्ट किया था। चलो ट्रेड्स का मैं अभी लॉजिक आपको नहीं बता रहा हूँ, मैं आपको वहाँ पे लेके चलता हूँ सीधा। अपने लोग आते हैं चार्ट पे, ठीक है। अब जो करना है इम्प्लीमेंट कैसे करना है, ठीक है, सिंपल सा है, ध्यान में रखना। जहाँ पे जैसे मैंने बताया कि सी सी सेल है, ठीक है, तो उस रेट पे को नोट करके अपने पास रख लेना है। एक यहाँ पे आ गई है सी। एक चीज़ बहुत ध्यान से रखना, शॉर्ट कवरिंग प्लान कर रहे हो, कुछ भी प्लान कर रहे हो, मैंने कहा 450 पे लेट से सी शॉर्ट एग्जांपल के लिए, अगर ये खुलता ही सीधा 460 70 के ऊपर है तो वो शॉर्ट कवरिंग ट्रिगर हो जाएगी, ऑप्शन सेलर को खुलते ही लॉस दिखना चालू हो जाएगा। तो उस केस में अपने लोग जो सबसे पहला ट्रेड लिया था पुट साइड वाला, वो वाला ट्रेड इस तरीके चलता है, लेकिन वो लंबा नहीं चलता, 5-10 मिनट का ही ट्रेड होता है, लेकिन बहुत तगड़ा scalping होती है उसमें, ठीक है। आज हुआ क्या था, मार्केट आपका सीधे गैप डाउन ऑप्शन जो पुट राइट करके गया, कोई बाय अगर पुट बायर्स हैं, मैंने आपको बताया था, तो पुट सेल भी तो किसी ने करी है, ओआई जनरेट कैसे होता है, ऑप्शन बाय करेगा कोई, ऑप्शन सेल करेगा, ओआई बढ़ जाएगा। लेकिन जिसने ऑप्शन सेल किया सबसे पहले तो वो डरेगा, ठीक है, तो वो आपको खुलते एकदम से ट्रेड मिल जाता है, उसके बाद फिर आपको बाइंग का ट्रेड मिल जाता है, जो हमने करा भी था बाइंग, ठीक है। मैं अगर बात करता हूं तो आपको शॉर्ट कवरिंग इस तरीके से प्लान करो कि उसके लेवल के ऊपर ही खुल जाए, या फिर इस लेवल के आसपास, इस जोन के आसपास एक दफा, मतलब कौन सा ऑप्शन का जोन है, एक दफा मार्केट रिट्रेस करता है, हमें वहीं पे शॉर्ट करना है। अगर कॉल शॉर्ट करनी है इसका मतलब क्या है, पुट बाय करना है। अगर पुट शॉर्ट करनी है इसका मतलब क्या है, कॉल बाय करना है। वो ऑप्शन बायर के हिसाब से होता है एज इट इज, ठीक है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो हमने क्या किया था, है ना, ध्यान समझना, यहाँ पे शॉर्ट किया, यहाँ पे ही हम लोगों ने इसको बाय कर लिया, तो फिर बाइंग का ट्रेड भी अच्छा चला था, ठीक है। फिर यहाँ पे आके आपको ध्यान होगा, अगर इस जगह पे आके आपको nifty का स्ट्रेडल का दिख रहा होगा ट्रेड, उसमें मैंने बेयरिश स्ट्रेडल पढ़वाया था, 650 की कॉल भी जीरो, पुट भी जीरो, दोनों जीरो हो गई, तो वहाँ पे बहुत अच्छा PREMIUM मिला था, मतलब पचास बावन रुपये पे सेल सेल किया था, तेरह चौदह रुपये पे निकले थे। तो कहने का मतलब क्या है, आपने तेरह रुपये वाली चीज़ बावन पे सेल करी, या पहले बावन रुपये पे सेल करके तेरह रुपये पे निकल गए, चार गुना तो रिटर्न होता ही है ना। अब आप क्या करते हैं, ऑप्शन बाइंग में क्या दिक्कत आती है, आप क्वांटिटी साइजिंग भर लेते हो कि तेरह एक हज़ार क्वांटिटी कर लोगे, जब आप ऑप्शन सेल करते हो आप क्वांटिटी भर नहीं सकते, तो रिस्क मैनेजमेंट जो होता है ऑप्शन सेलर का बाई डिफॉल्ट ही हो जाता है, ठीक है। एनीवेज, तो हमें करना क्या, अब जो ट्रेड लेने का है वो चीज़ ध्यान रखना। मैंने आपको कॉल राइटिंग और पुट राइटिंग के रेट बता दी है, प्रीवियसली वहाँ पे मार्केट आया, ठीक, याद रखना बस गैप अप गैप डाउन के केस में नहीं आना चाहिए, बस वो इग्नोर करना। मार्केट में आया यहाँ पे सिंगल कैंडल में अगर ग्रीन से तोड़ रहा है, बिल्कुल नहीं करना वहाँ पे ट्रेड, ठीक है। फिर शॉर्ट कवरिंग को प्लान करेंगे, कैसे करेंगे, बाय करेंगे, वापस से टेस्ट करके वापस से ऊपर आता है तब अपने को क्वांटिटी को ऐड करेंगे। कैसे करा मैंने, लेट से चार, ये लेवल आपका फोर हंड्रेड रुपीज़ का कॉल शॉर्ट का लेवल मेंशन है, ये फोर हंड्रेड को सीधा एक, एक कैंडल में काट दिया, डायरेक्टली नहीं करना है बिकॉज फंसाते हैं लोग, ठीक है। ये क्या करेंगे लोग जो वीक हैंड होते हैं उनको बाहर निकलते हैं, फिर वापस से रिटेस्ट होकर आया तब अपने लोग कर लेंगे। नहीं तो क्या होता है, जैसे ही इस कैंडल का, ये फोर हंड्रेड का लेवल है ना, ध्यान समझना, ये फोर हंड्रेड का लेवल है, कौन सा ऑप्शन का जो आपने शीट में देखा था अभी, ठीक है, वो जैसे ही इस रेड कैंडल का लो टूटेगा, ठीक है, आपने एक ट्रेड लेना है, रेड कैंडल का और जो भी आपकी नेगेटिव कैंडल है उसका लो टूटना चाहिए। एसएल क्या बनेगा, इस पॉइंट से पाँच रुपये ऊपर अगर आपका Bank Nifty का ऑप्शन है, अगर आपका nifty का ऑप्शन है तो तीन रुपये दो रुपये का ऊपर कर लेना, ठीक है। तो ये अपना क्या है, कॉन्ट्रा ट्रेड है, depending on the open interest call buy आपका पुट बाय का, ठीक है। तो फटाफट से क्विकली समराइज कर लेते हैं क्या क्या हम लोगों ने देखा। हमने देखा कि कॉल बाइंग के एक रेट होते हैं, पुट बाइंग के एक रेट होते हैं, जहाँ पे भी कॉल राइटर्स बैठे हुए हैं उस जोन में आके अपने को जैसी मार्केट आएगा ट्रेड मिल जाएगा। शॉर्ट का ट्रेड करेंगे, वन इस टू को कम से कम प्लान करेंगे, नहीं तो बीच में प्रॉफिट आएगा उसके बाद फिर आपका कॉस्ट टू कॉस्ट निकल जाएगा, वो डिपेंड करता है आपके ऊपर, ठीक है। सेकंड चीज़ क्या होता है, अगर उस कॉल राइटर से पुट राइटर्स के जोन के सीधा ऊपर या नीचे खुल गई मार्केट, तब आप शॉर्ट कवरिंग को प्लान कर सकते हो और एक क्विकली आपको scalping में नौ पंद्रह का ट्रेड मिल जाता है। नौ पंद्रह का ट्रेड आप जब इसको तब करना जब आपको यहाँ पे दिख रहा है और दो चार दिन बैक टेस्ट कर लेना, मार्केट कहीं भागी नहीं जा रही, ठीक है ना। जब दो चार दिन बैक टेस्ट कर लोगे अपने आप में आपको आइडिया लग जाएगा कि हाँ यार ये बात सही है। और हर चीज़ ना एक लॉजिक होता है हर एक चीज़ के पीछे। जहाँ ऑप्शन सेलर, ऑप्शन सेलर मतलब पैसे वाला आदमी, तो वो अपने लेवल को डिफेंड करने की कोशिश करेगा। कैसे करेगा, H D F C bank, I C I C I bank या nifty I T या फिर आपका रिलायंस को ऊपर नीचे करके, ठीक है। एक पता है कब आती है शॉर्ट कवरिंग, जब आदमी फंस जाता है, बड़ा आदमी भी फंस जाता है, वो उसको अपना लेवल डिफेंड नहीं कर पाता है, तब शॉर्ट कवरिंग ट्रिगर हो जाती है। तो शॉर्ट कवरिंग कैसे प्लान करनी है कि एक बार में लेवल टूटे, उसके बाद रिटेस्ट कर ले सेम लेवल पे ही, फिर आ जाए, ठीक है। और अगर या फिर एक तो शॉर्ट कवरिंग इस तरीके से प्लान कर सकते हो, मैंने कहा था दस में से सात बार मार्केट रेंज में रहती है, तीन बार मार्केट आपका ब्रेकआउट रहती है, तो ये तीन बार बार वाला केस है, या गैप अप में ही सीधा इसके ऊपर खुल जाए, ठीक है। उसमें आप वन मिनट की कैंडल लगा लेना, वन मिनट की कैंडल का जैसे ही हाई टूटता है बाय कर सकते हो उस ऑप्शन को, ठीक। तो ये हो गया आपका शॉर्ट कवरिंग में मैंने दो केस बताए। कॉन्ट्रा ट्रेड में आपको पता चलेगा किस तरीके से लेना है। याद रखना बस ग्रीन कैंडल हमसे तोड़ रही है तो आपको नहीं करना है, एक नेगेटिव कैंडल के नीचे जाना चाहिए तो मार्केट में आपको ट्रेड मिल जाएगा। तो आई होप आपको समझ में आया होगा। अभी के लिए इतना ही। तो और भी ज़्यादा डिटेल्स अगर आपको जाननी है, सब चीज़ें करनी है, तो आप ऐप डाउनलोड भी कर सकते हो। ऐप डाउनलोड में आपको वीडियोज़ मिल जाते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट भी डाल रखे हैं। और फिर मैं वही बता रहा हूँ कि आपकी एक स्टॉप लॉस की एक क्वांटिटी के स्टॉप लॉस से भी कम कीमत का है, दैट टू आपको फ्री मिल जाता है अगर आप डीमेट अकाउंट या ट्रेडिंग अकाउंट के थ्रू करते हो, ठीक है। नहीं तो फिर आप उसमें कर सकते हो जैसा भी आपको। तो अभी के लिए इतना ही, see you next session, till then bye bye.